Hello everyone, you all are welcome in Bansur PG College online classes. Last lecture के अंदर हमने देखा था कि कैसे प्लांट्स को इकोलॉजिकल डिफरेंट ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है अकॉर्डिंग टू एनवायरनमेंट। हमने देखा था वार्मिंग ने कुछ प्लांट्स को क्लासीफाई किया था उनके सॉइल के और सबस्ट्रेट के बेसिस पे, जिनमें से सबसे पहले हमने बात करी थी हाइड्रोफाइट्स के बारे में। हाइड्रोफाइट्स के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, ये कौन से वाटर के अंदर हमें मिलते हैं, जिसके अंदर हमने फर्दर इन्हें डिवाइड किया था रूटेड एंड सबमर्ज्ड प्लांट्स के अंदर, जिसे फर्दर हमने डिवाइड किया था दो अलग टाइप्स के अंदर। और सेकंड हमने बात करी थी फ्लोटिंग प्लांट्स के अंदर, जो कि पानी की सरफेस पे फ्री फ्लोट करते हैं। अजोला, पिस्टिया, डिफरेंट प्लांट्स के बारे में हमने बात करी थी। फिर हमने फ्लोटिंग बट रूटेड फॉर्म्स वाले प्लांट्स के बारे में बात करी थी, जो कि सबस्ट्रेटम से अटैच रहते हैं। Then हमने एम्फीबियन प्लांट्स क्या होते हैं, इनके अंदर डिफरेंट प्लांट्स टाइफा, सैजिटेरिया की बात करी थी। फिर हमने सबमर्ज्ड प्लांट के अंदर मिलने वाले हाइड्रोफाइटिक एडेप्टेशंस के बारे में बात करी थी। साथ ही साथ इनके अंदर मिलने वाले मॉर्फोलॉजिकल एंड एनाटॉमिकल एडेप्टेशंस के बारे में हमने बात कर ली थी। तो अब हम बात करेंगे फ्री फ्लोटिंग प्लांट्स के मॉर्फोलॉजिकल एडेप्टेशंस के बारे में। फ्री फ्लोटिंग प्लांट्स, जिन्हें हम स्वतंत्र प्लावी जलोद्भिद भी कहते हैं, इनकी अगर हम मॉर्फोलॉजिकल एडेप्टेशंस की बात करें तो इनकी जो रूट्स होती है वो इतनी वेल डेवलप नहीं होती, एक तरह से हम कह सकते हैं रिड्यूस्ड होती है। और रूट्स के अंदर जो रूट हेयर्स होते हैं, क्योंकि रूट हेयर का काम क्या होता है, सॉइल से मॉइस्चर लेना, पानी और खनिज लवणों का अवशोषण करना। क्योंकि ये प्लांट्स वाटर के अंदर जितने भी मिनरल्स होते हैं उन्हीं से क्या करते हैं, अपना फूड लेते हैं, उन्हीं से न्यूट्रिशन लेते हैं, खनिज लवण लेते हैं। तो इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती रूट्स की, इसलिए यहाँ पर क्या होता है, रूट इतनी डेवलप नहीं होती, रूट हेयर्स यहाँ पर अनुपस्थित होते हैं। Root pockets are present instead of root caps. अब आपको पता है रूट कैप क्या होती है, जो सबसे निचला भाग जो होता है, अग्रसिरा जो होता है रूट का, उसके ऊपर एक स्ट्रक्चर मिलती है जिसे हम मूल गोप या फिर रूट कैप कहते हैं, जो कि इन रूट हेयर्स का और रूट का प्रोटेक्शन करती है सॉइल के पार्टिकल से, क्योंकि यहाँ पर रूट इतनी डेवलप नहीं होती और तो रूट कैप की जगह यहाँ पर क्या मिलता है हमें, रूट पॉकेट्स मिलती हैं, जो कि इनका एक स्पेशल फीचर्स है। फ्री फ्लोटिंग प्लांट्स के एग्जाम्पल की बात करें तो आपको यहाँ पर जो पिक्चर दिखा रखी है वो अजोला प्लांट की है, जिसके अंदर आप देख सकते हैं इसकी जो रूट्स हैं वो कितनी ज़्यादा रिड्यूस्ड हैं और इतनी डेवलप नहीं है। फ्री फ्लोटिंग प्लांट्स का ही एक एग्जाम्पल है वुल्फिया। यह जो एक्वेटिक प्लांट होता है इनके अंदर रूट्स कम्प्लीटली ही अनुपस्थित होती है, एब्सेंट होती है। इसके अलावा सिरेटोफाइलम की भी अगर हम बात करें, इन प्लांट्स के अंदर भी जो रूट होती है वो अनुपस्थित होती है। स्टेम की अगर हम बात करें, स्टेम क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस होता है, या एक तरह से हम कह सकते हैं इसकी जो लेंथ होती है, लंबाई होती है, वो बहुत ही कम होती है। लेकिन अगर हम लीव्स की बात करें तो लीव्स क्या होती है, यहाँ पर वेल डेवलप होती है, लीव्स का साइज़ बड़ा होता है और इनका काम क्या होता है, फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण करने का। क्योंकि यहाँ पर रूट एब्सेंट होती है या फिर बहुत ही कम डेवलप होती है, इसलिए क्या करते हैं, यह स्वतंत्र रूप से पानी के ऊपर सरफेसेस के ऊपर तैरते रहते हैं। अब आती है इन फ्री फ्लोटिंग हाइड्रोफाइट्स के एनाटॉमिकल अडेप्टेशंस के बारे में। तो इनके अंदर क्या आंतरिक अनुकूलन पाए जाते हैं इनकी संरचना के अंदर। तो सबसे पहले well developed air cavities are present in stems, leaves and roots. तो इनकी जो तना, पत्तियां और जो जड़ें होती हैं उनके अंदर क्या मिलती है हमें, बड़ी-बड़ी एयर कैविटीज़ मिलती हैं। एयर, एयर कैविटी जो होती है उसके अंदर क्या भरी हुई रहती है, एयर्स भरी हुई रहती हैं, जिसके कारण ये क्या होते हैं, बहुत ही हल्के हो जाते हैं और क्या, अ, जो जल स्तर होता है उस पर ईजीली फ्लोट कर सकते हैं, तैर सकते हैं। Collenchyma and sclerenchyma are completely absent. तो जितने भी मैकेनिकल टिश्यू होते हैं जो कि स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराते हैं प्लांट्स को, मेनली स्टेम्स को, तने को, तो यह यहाँ पर भी क्या होंगे, अनुपस्थित होंगे। वस्कुलर अगर टिश्यूज़ की अगर हम बात करें जाइलम फ्लोएम की, तो वस्कुलर टिश्यू सिस्टम भी यहाँ पर क्या होता है, पुअरली डेवलप होता है, इतना ज़्यादा डेवलप नहीं होता। स्टोमेटा की अगर हम बात करें तो जो रंध्र होते हैं वो कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, इनकी जो लीव्स होती है इनकी अपर सरफेसेस के ऊपर ही, अ, प्रेजेंट होते हैं। लोअर जो सरफेस होती है या फिर हम कह सकते हैं लीफ की जो लोअर एपिडर्मिस होती है उसके ऊपर रंध्र अनुपस्थित होते हैं। Palisade parenchyma is well developed toward the upper surface. जो पैलिसेड टिश्यू होता है, पैलिसेड पेरेन्काइमा होता है, प्लावी पत्तियाँ जो होती है, फ्लोटिंग लीव्स जो कि पानी की सरफेस के ऊपर फ्लोट करती है, तैरती है, उनकी जो एनाटॉमी है, आंतरिक संरचना होती है, उसके अंदर खम्भ मृदुतक और स्पंजी मृदुतक बहुत ही ज़्यादा डेवलप होता है और ये पत्तियों की ऊपरी जो सतह होती है, अपर सरफेस, उसके ऊपर पाया जाता है। नेक्स्ट आते हैं फ्लोटिंग बट रूटेड प्लांट्स, स्तर प्लावी जलोद्भिद जो जड़ों के द्वारा भूमि के अंदर सबस्ट्रेटम से लगे हुए रहते हैं, लेकिन इनकी जो पत्तियां होती हैं वो कैसे रहती है, प्लावी अवस्था के अंदर रहती हैं। एक तरह से ये पानी के अंदर स्थिर रहते हैं। इनकी जो रूट्स होती है वो भी इतनी ज़्यादा डेवलप नहीं होती। Roots are produced from horizontal stems, root stalks और ट्यूबर्स। और रूट्स जो निकलती हैं वो किससे निकलती है, हॉरिजॉन्टल स्टेम या फिर हम कह सकते हैं ऊर्ध्व तने जो होते हैं उनके द्वारा ये जड़ें निकलती हैं। Elongated and well developed petiole. क्योंकि ये प्लांट्स स्थिर प्लावी होते हैं, लेकिन इनकी जो पत्तियां होती हैं वो सरफेस के ऊपर फ्लोट करती रहती है, तैरती रहती हैं। तो इनकी जो पत्तियां होती हैं उनके जो पर्णवृंत होते हैं, जिन्हें हम पीटियोल कहते हैं, जिससे पत्तियां लगी हुई रहती हैं, तो ये पन जो पर्णवृंत होते हैं ये लंबे होते हैं, जिसकी वजह से ये जो पत्तियां होती है वो हमेशा जो जल की सरफेस है उसके ऊपर प्लावी अवस्था के अंदर रहती है। फॉर एग्जांपल जैसे कमल। इस पिक्चर के अंदर आप देख सकते हैं यह एक फ्लोटिंग रूटेड हाइड्रोफाइट है, स्थिर प्लावी जलोद्भिद। यह निम्फिया है। इसकी जो आप देख सकते हैं पीटीओल्स है वो कितनी ज़्यादा लंबी है और वेल डेवलप्ड है, जिसके कारण इसकी पत्तियां वाटर सरफेस के ऊपर फ्लोट करती रहती हैं और हमेशा प्लावी अवस्था के अंदर रहती है। In floating but rooted hydrophytes की अगर हम एनाटॉमिकल एडेप्टेशंस की बात करें तो इनके अंदर जो पीटीएल होता है उसके अंदर वेल डेवलप्ड एयर कैविटीज़ पाई जाती है, जिसके कारण ये क्या होते हैं, बहुत हल्के होते हैं और इनकी जो लीव्स होती है वो फ्रीली फ्लोट करती रहती हैं वाटर की सरफेस पे। Leaves are covered with wax. Leaves जो होती है उसके ऊपर किसका आवरण मिलता है, वैक्स का। वैक्स क्या था, क्या होता है, मोम जैसा आवरण होता है। Stomata are present on the upper surface of leaves. और इनकी जो पत्तियां होती हैं उनकी ऊपरी सतह के ऊपर ही क्या मिलते हैं, हमें पर्णरंध्र देखने के लिए मिलते हैं। Palisade parenchyma is developed but the spongy parenchyma is in far axis.
इन लीव्स के अंदर पैलिसेड पैरेन्काइमा जो होता है बहुत ही ज़्यादा सुविकसित होता है, लेकिन अगर हम बात करें स्पंजी मृदुदक की तो ये इतना ज़्यादा हमको देखने के लिए नहीं मिलता है, या, या कह सकते हैं हमें बहुत दूर दूर हमें देखने के लिए मिलता है। The latter enclose large air cavities, और जो बाद में किसके द्वारा घिर जाता है, यहाँ पर बड़ी वायु ऊतक या फिर एयर कैविटीज़ के द्वारा। मैकेनिकल एंड वस्कुलर टिश्यूज़, तो मैकेनिकल और वस्कुलर टिश्यूज़ कौन से होते हैं? जैसे हमारे स्क्लेरेन्काइमा हो गया या फिर कॉलेनकाइमा, जो कि एक मैकेनिकल सपोर्ट या मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराते हैं, वो यहाँ पर हमें या तो बहुत ही कम डेवलप दिखाई देंगे या फिर यहाँ पर एब्सेंट होंगे, जिससे क्या होगा, जो प्लांट होगा वो कैसा होगा, मोर फ्लेक्सिबल होगा और इनके ऊपर किसी भी प्रकार के जल बहाव का या फिर तेज़ जो प्रेशर से पानी आता है इसका कोई भी प्रभाव इसके ऊपर, इन प्लांट्स के ऊपर हमें देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो अब बात करते हैं हम एम्फीबियंस प्लांट्स के अंदर मिलने वाले मॉर्फोलॉजिकल एडेप्टेशंस के बारे में। क्या ऐसी संरचनात्मक अनुकूलन इनके अंदर पाए जाते हैं? तो सबसे पहली बात, क्योंकि यह उभयचरी पादप होते हैं जो कि भूमि के ऊपर और जल के अंदर दोनों के अंदर ग्रो कर सकते हैं, इसीलिए इनका जो रूट सिस्टम होता है, क्योंकि इन्हें वाटर कहाँ से लेना होता है, सॉइल से भी लेना होता है, और ये एक्वेटिक और एक्वेटिक इकोसिस्टम से या फिर एक्वेटिक एरियाज़ के अंदर जो पानी वाले एरियाज़ है वहाँ से भी ये अपना न्यूट्रिशन प्रोवाइड न्यूट्रिशन लेते हैं। तो इसके लिए इनका जो रूट सिस्टम होता है वो कैसा होता है, वेल डेवलप होता है। एम्फीबियन प्लांट्स जो उभयचरी जलोद्भिद पादप होते हैं, ये ज़्यादातर हमें कहाँ पर मिलते हैं? कीचड़ युक्त या फिर हम कह सकते हैं दलदली आवास के आसपास या फिर किसी भी पानी के किनारे, नदियों के किनारे उगने वाले पौधे होते हैं, जिनके अंदर टेरेस्ट्रियल जो प्लांट्स होते हैं जो स्थल के ऊपर उगते हैं, उनके समान ही लक्षण इनके अंदर भी देखे जाते हैं। ऐसे उभयचरी और एम्फीबियंस हाइड्रोफाइट्स के अंदर राइजोम्स भी मिलते हैं। इनका क्या फंक्शन होता है? ये इनके अंदर दोनों हाइड्रिक और जेरिक एडेप्टेशन, जब जल की मात्रा बहुत ज़्यादा हो या फिर ऐसी कंडीशन जहाँ पर जल ना हो, तो दोनों के अंदर ग्रो करने की क्या होती है, अनुकूलता होती है, अनुकूलन होता है। दोनों कंडीशन के अंदर क्या कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं। जब जल का स्तर बहुत कम होता है तो ऐसी कंडीशन के अंदर, इस स्थिति के अंदर ये जो राइजोम्स होते हैं ये किसी भी रॉक से या फिर किसी भी सरफेस से अटैच हो जाते हैं और जो वहाँ पर नमी होती है उससे क्या कर लेते हैं, वाटर की कमी को पूरा कर लेते हैं।
नेक्स्ट इनका मॉर्फोलॉजिकल एडेप्टेशंस आता है। इनके अंदर हिट्रोफिली प्रकार की जो होती है लीव्स पाई जाती हैं। हिट्रोफिलिस क्या होते हैं? तो हिट्रोफिलिक वो होते हैं जिनके अंदर मोर देन वन टाइप की लीफ मिले, या फिर एक तरह से हम कह सकते हैं एक से ज़्यादा तरह की पत्तियाँ इनके अंदर हमें देखने के लिए मिलती हैं। तो अब बात करते हैं हम इन एम्फीबियन हाइड्रोफाइटिक प्लांट्स की एनाटॉमिकल एडेप्टेशंस के बारे में। Aerenchyma and storage parenchyma are present. तो इन प्लांट्स के अंदर क्या होता है? एरेनकाइमा। एरेनकाइमा होता है वायु ऊतक, या फिर हम इन्हें से वायु प्रकोष्ठ भी कह सकते हैं। तो इन जलीय पादपों की जो वलकुट ऊतक होता है उनके अंदर हमें एक तो वायु ऊतक देखने के लिए मिलता है। इसके अंदर बड़ी बड़ी गुहा वाली कोशिकाएँ होती है, वायु प्रकोष्ठ होते हैं, जिसके अंदर क्या भरी हुई रहती है, वायु भरी हुई रहती है, जिसके कारण ये इजीली फ्लोट कर सकते हैं वाटर की सरफेसेस के ऊपर। इसके अलावा इन एयर चैम्बर्स का काम क्या होता है, ये गैसेस एक्सचेंज के अंदर भी काम में आते हैं। स्टोरेज पैरेन्काइमा, तो इस यहाँ पर जो खाद्य पदार्थ मिलता है, संचित भोजन, वो किसमें मिल, किस रूप में मिलता है, इस स्टोरेज पैरेन्काइमा के रूप में। Mechanical and conductive element are present. तो मैकेनिकल और कंडक्टिव एलिमेंट्स क्या होते हैं, ये जाइलम एंड फ्लोएम्स ही होते हैं। इनका मुख्य काम क्या होता है, वाटर को और फूड को रूट से होते हुए लीव्स तक पहुंचाना, और डिफरेंट पार्ट, जो पार्ट्स होते हैं प्लांट्स के उन तक ये क्या करता है, खनिज पदार्थों, खनिज लवणों और भोजन का, पानी का यह ट्रांसपोर्ट करता है पौधे के अन्य भागों के अंदर। इसके अलावा दूसरा फंक्शन इनका क्या होता है, ये मैकेनिकल सपोर्ट भी प्रोवाइड कराता है इन प्लांट्स को। Thick walled endodermis to check loss of water. Amphibian जो प्लांट्स होते हैं उभयचरी पादपों के कॉर्टेक्स की जो इनर लेयर होती है इसे हम कहते हैं एंडोडर्मिस। एंडोडर्मिस के अंदर बहुत सारे केमिकल सब्सटेंस जैसे सुबेरिन, लिग्निन आदि का जमाव इस एंडोडर्मिस के ऊपर देखा जाता है, जिससे क्या होता है, ये वाटर के लिए इम्परमिएबल हो जाती है और इनसे जो पानी है वो बाहर की तरफ नहीं जा सकता। तो इस तरह हम कह सकते हैं ये किस में हेल्प कर रहा है, वाटर के लॉस से बचाने के लिए और वाटर लॉस से प्रिवेंट करने का काम कौन कर रहा है, यह है endodermis. Air chamber are present in Amphibian hydrophytic plants which are separated by diaphragms. तो इन उभयचरी जलीय पादपों के अंदर, जैसा कि मैंने आपको बताया, वायु ऊतक और इसमें बहुत सारे वायु प्रकोष्ठ कह सकते हैं, एयर चैम्बर प्रेजेंट होते हैं। तो ये कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं? स्टेम्स के अंदर, लीव्स के अंदर, सभी कोशिकाओं के अंदर यह वायु ऊतक और वायु प्रकोष्ठ पाए जाते हैं। यह एयर चैम्बर एक दूसरे से सेपरेट रहते हैं, जिसे हम कहते हैं डायफ्राम्स। इन एयर चैम्बर का फंक्शन क्या होता है? तो यह जो ऑक्सीजन होती है इसे ऑल ओवर प्लांट पार्ट्स के अंदर, या फिर हम कह सकते हैं पादप की सभी कोशिकाओं के अंदर ऑक्सीजन का जो ट्रांसफ़र है इन्हीं एयर चैम्बर्स के द्वारा होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एम्फीबियन हाइड्रोफाइटिक प्लांट, जिसके अंदर यहाँ पर टाइफा लीव्स के अंदर यह एयर स्पेसेस और एयर चैम्बर्स दिखा रखे हैं, जो आपस में सेपरेट है डायफ्राम्स के द्वारा।
अब बात करते हैं इन एक्वेटिक प्लांट्स के अंदर पॉलिनेशन और इनके फ्रूट्स और सीड्स कैसे होते हैं। तो यह जो जलीय पादप होते हैं, इनके अंदर पॉलिनेशन या फिर हम कह सकते हैं जो बीजों की प्रकीर्णन या फिर परागण की जो प्रकीर्णन की जो प्रक्रिया है, वो इस जलीय माध्यम के द्वारा ही होती है। इनके जो सीड्स होते हैं, फ्लावर्स होते हैं या फिर फ्रूट्स होते हैं, वो बहुत ही हल्के होते हैं, जिसकी वजह से क्या होते हैं, ये जो जल की जो सतह है उसके ऊपर फ्लोट करते रहते हैं, तैरते रहते हैं।
ज़्यादातर एक्वेटिक प्लांट्स के जो फूल होते हैं, फ्लावर्स होते हैं, वो जल की सतह पर ही तैरते रहते हैं या फिर जल के बाहर वायवीय रूप के अंदर या थोड़े से जल के स्तर से थोड़ा ऊपर पाए जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं एक्वेटिक प्लांट्स, जैसे हाइड्रेला हो गया, वेलिशनेरिया हो गया, जिनके पुष्प क्या होते हैं, निमग्न अवस्था में पाए जाते हैं और पानी के अंदर डूबे रहते हैं। तो इनके अंदर जल परागण की प्रक्रिया होती है। लेकिन जिन एक्वेटिक्स प्लांट्स के अंदर पुष्प जो होते हैं वो जल के बाहर पाए जाते हैं, तो ऐसे प्लांट्स के अंदर जो पॉलिनेशन होता है वो कीटों के द्वारा या फिर एक्वेटिक एनिमल्स या फिर एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म के द्वारा होता है। कभी-कभी पॉलिनेशन वायु के द्वारा भी देखा जाता है।
वेलेशनेरिया जो कि सबमर्ज्ड प्लांट होता है, सबमर्ज्ड हाइड्रोफाइटिक प्लांट होता है, यह है जल के अंदर ही डूबा हुआ रहता है। इसके पुष्प भी जल के अंदर निमग्न रहते हैं। तो इनके अंदर पॉलिनेशन कैसा होता है, परागण कैसे होता है, तो यहाँ पर हम देखेंगे, यहाँ पर रिबन लाइक शेप लीव्स है, जैसा कि इनका स्पेसिफिक फीचर होता है। तो इन्हीं में क्या होता है, जो फीमेल फ्लावर होता है उसके अंदर कुछ ऐसी स्प्रिंग जैसी संरचना होती है। तो यहाँ पर मेल फ्लावर सबसे नीचे लगा रहता है, तो ये क्या करता है, अपने पॉलन्स जल स्तर के ऊपर रिलीज़ कर देता है। इसके पॉलन इतने हल्के होते हैं, परागन परागकण इतने हल्के होते हैं कि कहाँ पर चले जाते हैं, वाटर की सरफेस के ऊपर जाकर फ्लोट करने लग जाते हैं। तो ऐसे में क्या होता है, ये जो फीमेल फ्लावर होता है इसके अंदर जो स्प्रिंग जैसी संरचना होती है ये एक्सटेंड हो जाती है, खुल जाती है, जिससे यह फीमेल फ्लावर भी कहाँ चले जाते हैं, इस जल स्तर के ऊपर, जहाँ पर यह किससे फ्यूज़ हो जाते हैं, पॉलन से फ्यूज़ हो जाते हैं और इनका क्या हो जाता है, फर्टिलाइजेशन।
वहीं अगर हम वाटर लिली की बात करें तो वाटर लिली क्या होता है, हमारा सरफेस एक्वेटिक प्लांट होता है। इसके जो फ्लावर्स होते हैं वाटर सरफेस से ऊपर की ओर निकले रहते हैं। तो इनके अंदर किस प्रकार का पॉलिनेशन पाया जाता है, तो इनके अंदर जो पॉलिनेशन होता है वो कीटों के द्वारा होता है, जो क्या करते हैं, इन फ्लावर्स से पॉलन्स, पॉलन्स को लेकर कहाँ चले जाते हैं, फ्लावर्स के दूसरे फ्लावर्स के स्टिग्मा के ऊपर, और वहाँ पर ले जाकर ये पॉलन्स को रिलीज़ कर देते हैं। तो इस प्रकार का जो पॉलिनेशन होता है जो कि कीटों के द्वारा होता है वो क्या कहलाता है,
तो ये कहलाता है एंटेमोफिली। इस प्रकार का जो पॉलिनेशन होता है तो इसके लिए क्या होता है, ये जो फ्लावर्स होते हैं ये कैसे होते हैं, ब्राइट कलर के होते हैं, थोड़े चमकीले होते हैं और अट्रैक्टिव होते हैं, जो क्या करते हैं, कीटों को अपनी ओर अट्रैक्ट करते हैं पॉलिनेशन के लिए।